नमस्कार, आप सभी का इस चैनल में स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत तीन महत्वपूर्ण धाराओं के बारे में जानेंगे, जिसे हर आरटीआई कार्यकर्ता को जानना बहुत ज़रूरी है। हर आरटीआई कार्यकर्ता यह अवश्य ध्यान दें, जब भी प्रपत्र को भरें तो उसमें सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के धारा 6(3 का वर्णन अवश्य कर दें। इससे यह लाभ होगा कि यदि आपका आवेदन किसी दूसरे जगह चला जाए या दूसरे पदाधिकारी के पास चला जाए तो वो सूचना पदाधिकारी का कर्तव्य होता है कि उसे सही जगह, सही लोक सूचना पदाधिकारी के जगह हस्तांतरित कर दिया जाए। इसलिए जब कभी भी आप लोग प्रपत्र को भरें तो नीचे कहीं लिख दें कि यदि वांछित सूचना आपके कार्यालय या विभाग से संबंधित नहीं है तो धारा 6(3 के तहत आप इसे संबंधित विभाग या कार्यालय को हस्तांतरित कर दें। इससे आपको लाभ होगा कि गलत जगह यदि सूचना चली जाती है मांगने के लिए प्रपत्र का, तो वह सही जगह, वह लोक सूचना पदाधिकारी का काम है कि उसे सही जगह उसे हस्तांतरित कर दिया जाए। दूसरी महत्वपूर्ण धारा है 7(5, जिसके तहत जो बीपीएल परिवार के सदस्य हैं, जो गरीबी रेखा से नीचे में आते हैं, उन्हें 10 रुपये का पोस्टल ऑर्डर शुल्क के रूप में जो दिया जाता है उसे की आवश्यकता नहीं है, उसे निःशुल्क सूचना दी जाएगी और 10 पेज तक भी उसे निःशुल्क सूचना दी जाएगी। किसी भी तरह का उसे कोई शुल्क जमा नहीं करना पड़ेगा। ध्यान रखें, जो गरीबी रेखा से नीचे वाले हैं, बीपीएल परिवार वाले, उन्हें धारा 7(5 के तहत निःशुल्क सूचना दी जाएगी। तीसरी महत्वपूर्ण धारा है 7(6, जिसके तहत यदि आपको 30 दिन के अंदर कोई सूचना नहीं मिलती है, चाहे वह कितनी भी पेज की हो, 30 दिन के बाद जो है आपको बिना शुल्क की सूचना दी जाएगी। तो इसका आप लोग ख्याल रखेंगे। धारा 7(6 के तहत 30 दिन के बाद यदि सूचना दी जाती है तो उसके लिए भी कोई शुल्क नहीं देना पड़ेगा, चाहे वह शुल्क कितना भी अधिक हो। 30 दिन के बाद यदि सूचना दी जाती है तो वो धारा तीन के धारा सॉरी धारा छः सात छः के तहत निःशुल्क देने का प्रावधान है। आप लोग इसका ख्याल रखेंगे कि यदि ऐसे कंडीशन हो जाए तो आप लोग निःशुल्क सूचना सात छः के तहत प्राप्त कर सकते हैं। इसे सभी आरटीआई कार्यकर्ता अवश्य ध्यान रखेंगे। आप लोगों को वीडियो उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर अवश्य करेंगे। जो पहली बार चैनल से जुड़े हैं, देख रहे हैं, वह अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन अवश्य दबा दें, जिससे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास शीघ्र ही पहुंच सके। जय हिंद।